हे गाइस, आज हम इस वीडियो में जानेंगे इंडियन नेवी में एसएसआर की रिक्रूटमेंट एक्टिवेट की गई है, इसे आप कैसे अप्लाई करेंगे इसके बारे में हम प्रोसेस दिखाएंगे। पिछले वीडियो में हमने इस वैकेंसी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स को बता दिया है, जिनको जानना होगा नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके वीडियो को वॉच कर सकते हैं। हम यहाँ पे जानेंगे कि इस फॉर्म को आप कैसे step by step complete submit करेंगे। सो फिलहाल हमने ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो भी ओपन कर रखा है, आप यहाँ से इस आवेदन फॉर्म को फिल करेंगे। तो चलिए इस फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो देखते हैं। इस वेबसाइट पे विजिट करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके इस पर विजिट कर जाना है। चाहे तो आप गूगल में विजिट कीजिए और वहां पे join Indian navy dot G O V dot in enter करने के बाद आप इस वेबसाइट पे इस पेज पर विजिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने स्टेट को इसमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। आप जिस भी एरिया से आते हैं वो स्टेट यहाँ पे आप सर्च कीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा मिल जाता है, आपको इस बॉक्स में लिखनी पड़ेगी। इसके बाद यहाँ सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने ये ऑप्शन मिलेगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है, फर्स्ट टाइम अगर कैंडिडेट फॉर्म फिल कर रहे हैं इंडियन नेवी की कोई भी वैकेंसी तो रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तो आप यहाँ लॉगिन करके आवेदन फॉर्म को सबमिट करेंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पे फर्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, यानी कि जो फर्स्ट टाइम फॉर्म फिल कर रहे हैं इंडियन नेवी का वो कैसे आवेदन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ रजिस्ट्रेशन के बटन को क्लिक करेंगे। इसके बाद कुछ इस प्रकार से ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको दो प्रकार का बटन मिल जाएगा, आधार नंबर और विदाउट आधार नंबर। अगर आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ आप सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा को एंट्री करने के बाद यहाँ आप फेच फ्रॉम डिजी लॉकर के ऑप्शन से अपने डिटेल्स को विजिट कर सकते हैं, अपने डिटेल्स को आप पा सकते हैं। यदि आप विदाउट आधार नंबर के द्वारा करना चाहते हैं तो सेकेंड ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी एक आईडी सेलेक्ट करना है। इसके बाद उस आईडी का जो सीरियल नंबर है यहाँ पे आप लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा जो है इस बॉक्स में लिख के आपको सेव के बटन को क्लिक करना है।
आपके सामने नेक्स्ट पेज ऐसा शो होगा। यहाँ पे आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन डिटेल्स यहाँ पे सबमिट करना है। यहाँ पे गाइस आपको अपना फर्स्ट नेम लिखना है इस ऑप्शन में। सेकेंड नेम अगर मिडिल नेम है तो यहाँ पे लिखेंगे, नहीं तो आप अपना लास्ट नेम जो सर नेम होता है वो आप इस बॉक्स में लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंट्री करना है। यहाँ पे आपको अपने पिता या माता का नाम लिखना है। गार्जियन नेम अगर आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, नहीं तो इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। पैन कार्ड आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नेशनलिटी सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको इस प्लस के बटन पे क्लिक करना है। सो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पे एंट्री करना है। आपको अपना हाईएस्ट जो क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको हाईएस्ट स्ट्रीम आपकी यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। आप इसमें अपना एडिशनल क्वालिफिकेशन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं।
उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको अपना अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे मेंशन करनी है। ये जो आपकी अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे बनेगा वही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका पासवर्ड यहाँ पे रहेगा। जब आप लॉगिन करेंगे तो आप इसी अकाउंट का यूज करके आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपको नीचे आना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एक कैप्चा कोड मिलेगा, इस बॉक्स में आपको लिखना है और यहाँ पे आपको दो टर्म एंड कंडीशन मिलेगा, यहाँ पे आपको ट्रिक मार्क कर लेनी है। आपकी जो प्रिफर्ड एसएमएस लैंग्वेज आपको प्राप्त होगा वो आप इंग्लिश में चाहते हैं तो इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं, या आप हिंदी में चाहते हैं तो हिंदी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सभी डिटेल्स देने के बाद यहाँ सेव के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव करेंगे, सबमिट करेंगे, आपकी ये रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे आपको एक इन्फॉर्मेशन शो होगा और आपके मोबाइल नंबर पर भी आपका मैसेज जो है इनके द्वारा सेंड कर दिया जाएगा। इंस्ट्रक्शन और वेरीफाई करने के लिए मेल आईडी में एक आपको लिंक भेजी गई है, उसके द्वारा आप वेरीफाई कर लीजिए। अगर आप 24 घंटे में वेरीफाई नहीं करेंगे तो आपकी जो ये रजिस्ट्रेशन है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगी 24 आवर्स में। तो इसके लिए गाइस आपको वेरीफाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मेल आईडी में जाना है और वहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जब आप अपने मेल आईडी में लॉगिन होंगे गाइस तो यहाँ पे आपका एक मैसेज इनके द्वारा सेंड किया जाएगा। यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं एक इंडियन नेवी के द्वारा मैसेज आया है, उसको आपको ओपन करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, click here to confirm your email ID. आपको जस्ट गाइस इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जब आप गाइस क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ओटीपी से वेरीफाई करना है। ये ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर इनके द्वारा सेंड कर दिया गया है, वो ओटीपी आपको इस बॉक्स में लिखना है और यहाँ पे कैप्चा कोड ये जो शो रहा है इस बॉक्स में लिख के यहाँ पे वेरीफाई के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं your account has been successfully confirmed, यानी कि आपकी अकाउंट जो है वो क्रिएट हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस लॉगिन करके फॉर्म को कंप्लीट अप्लाई करना है। अब यहाँ पे गाइस आपको फिर से अपना स्टेट जो है उसे सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद यहाँ पे कैप्चा मिल जाएगा, इस बॉक्स में लिखनी है। इसके बाद सेव के बटन को क्लिक करना है। सेव करने के बाद अब आपको लॉगिन करना पड़ेगा क्योंकि आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी और यहाँ पे पासवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा है आपको इस बॉक्स में लिख के लॉगिन के बटन को क्लिक करना है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हैं, यानी कि अपने पासवर्ड को दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप अपने डैशबोर्ड पर विजिट करेंगे। इसमें जो आपने इन्फॉर्मेशन डिटेल्स फिल किया है वो आपको दिखाया जाएगा। इसमें आपका प्रोफाइल अभी कंप्लीट होगा। प्रोफाइल जब आपका कंप्लीट हो जाएगा तब आप पोस्ट को सिलेक्ट करके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन करते समय जो डिटेल्स दिया है वो डाटा आपका यहाँ पे शो कराया जाएगा। इसमें कुछ ऑप्शंस आपको फिल करने पड़ेंगे, डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे मैरिटल स्टेटस, गार्जियन का नाम है तो आप इसमें लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर शो होगी, यहाँ पे अपना जेंडर आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, यहाँ पे आप अपना क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। एंड यहाँ पे स्ट्रीम जो है वो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, पीसीबी इसमें मांगा गया है तो पीसीबी हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे एडिशनल क्वालिफिकेशन आपको मेंशन करनी है। आपके पास अगर कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं, यदि नहीं है तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको अपना लैंग्वेज यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा, एसएमएस का जो लैंग्वेज है वो। इसके बाद आपके बॉडी में कोई भी बर्थ मार्क हो या आपका कोई भी पहचान हो जिसके द्वारा आपको पहचाना जा सके तो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। चाहे तो आपके बॉडी में नहीं है कोई पहचान तो यहाँ पे आप नो मार्क भी मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड नंबर मेंशन करेंगे, अगर नहीं देना चाहते तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पे आपको कैप्चा मिलता है, आपको इस बॉक्स में लिखना है। इसके बाद सेव के बटन को क्लिक करना है। ओके, जो क्वालिफिकेशन डाटा है वो सक्सेसफुल सेव हो गया। अब इसके बाद यहाँ देखिए जो क्वालिफिकेशन दिखाया जा रहा है वो ट्वेल्थ हाईएस्ट दिखाया जा रहा है। इसके बाद ट्वेल्थ की जो सर्टिफिकेट है उसे हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसमें मार्कशीट मांगी गई है एक एमबी के साइज पीडीएफ फॉर्मेट में। सो यहाँ चूज फाइल के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अपना जो सर्टिफिकेट है आप जहाँ पे भी रखे रहेंगे वहाँ पे आप जाएंगे, सर्टिफिकेट को आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद ओपन के ऑप्शन को क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे फाइल ऐड हो जाएगा। इसके बाद बारहवीं की क्वालिफिकेशन की डिटेल्स को आप इसमें ऐड करेंगे। तो फिलहाल इसमें सब्जेक्ट वाइज क्वालिफिकेशन मांगी गई हैं, जिनका मार्क्स सिस्टम से वो मार्क्स सिस्टम से ऐड करेंगे, जिनका सीजीपीए के द्वारा है वो सीजीपीए के सिस्टम के द्वारा ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश, फिजिक्स, मैथ और केमिस्ट्री ये सब है। जो भी आपके पास सब्जेक्ट आपने इंटर में क्वालिफाइड किया है वो आप यहाँ पे टोटल हंड्रेड नंबर का होता है वो लिखेंगे। कितना नंबर आप पाए हैं वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। इसी प्रकार हिंदी में टोटल हंड्रेड नंबर का होता है, कितना नंबर पाए हैं वो यहाँ पे आप लिखेंगे। जितने भी सब्जेक्ट हैं हम सभी सब्जेक्ट को इसमें ऐड कर लिए। इसके बाद नीचे करेंगे, ये ऑप्शनल है, जरूरी नहीं है। परसेंटेज के बारे में पूछी जा रही है, यहाँ पे आप इसे ब्लैंक रहने दीजिए। एंड यहाँ पे आप रोल नंबर या सर्टिफिकेट का जो सीरियल नंबर है वो मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो स्टेट है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपना बोर्ड सिस्टम सेलेक्ट करेंगे, किस बोर्ड से आप क्वालिफिकेशन ये किए हैं। यदि यहाँ पे यूपी बोर्ड नहीं शो हो रहा है तो आप डायरेक्ट यहाँ स्टेट बोर्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे टेंथ की क्वालिफिकेशन के बारे में आपको मेंशन करनी है। दसवीं की क्वालिफिकेशन में मार्क्स सिस्टम से या परसेंटेज से वो आप इसमें पहले सेलेक्ट करेंगे। जो भी सिस्टम है उसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना टोटल नंबर कितना है वो मेंशन करना है। जैसे 600 का ये होता है और इसके बाद कितना आप नंबर पाए हैं वो मेंशन करेंगे। यहाँ पे परसेंटेज ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। यहाँ पे मार्कशीट का जो सीरियल नंबर है वो मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे मार्कशीट को अपलोड करेंगे। यहाँ पे सनद को अपलोड करेंगे। एक एमबी की साइज की मांगी गई है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा मिलेगा आपको, इस बॉक्स में मेंशन करनी है और यहाँ सेव के बटन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी जो क्वालिफिकेशन है, प्रोफाइल की क्वालिफिकेशन, वो सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। प्रोफाइल में अपने क्वालिफिकेशन डिटेल्स को जब आप ऐड कर लेंगे, इसके बाद फिर से यहाँ करंट अपॉर्चुनिटीज़ के ऑप्शन को क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ये ऑप्शंस मिलेगा। अब इस फॉर्म को हमको फिल करना है, जो कि एसएसआर की ये वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। यहाँ से व्यू करके ये डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, इस पर हमको क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन नोट यहाँ पे मिलेगा, आप इसे रीड आउट करेंगे। इसके बाद नीचे करेंगे, यहाँ इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद अप्लाई now के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। इसके बाद कुछ इस प्रकार से आपका डिटेल्स यहाँ पे दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, जो आपके दसवीं के सर्टिफिकेट या मार्कशीट में लिखा गया है वही आपको नाम यहाँ पे मेंशन करनी है। बाकी यहाँ पे आपका सारा डिटेल्स ऑलरेडी इसमें ऐड रहेगा। यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आधार नंबर लिखेंगे। अगर आपके पास पैन नंबर है और देना चाहते हैं तो यहाँ पे आप यस करके दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे नो कर सकते हैं। तो इनमें से जो भी आप आईडी का डिटेल्स देना चाहते हैं उसे यस करके मेंशन कर सकते हैं, नहीं देना चाहते तो आप नो के ऑप्शन को क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट के बटन को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपने बारहवीं की क्वालिफिकेशन पे इस फॉर्म को फिल करना है। बारहवीं की क्वालिफिकेशन में पाँच सब्जेक्ट होती हैं और टोटल कितने नंबर का हो जाएगा 500, और कितना नंबर आपने पाया है वो यहाँ पे आपका परसेंटेज ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का जो मिलाकर होता है दो सौ चौंसठ, तीन सौ नंबर की टोटल आपका ये सब्जेक्ट है। नीचे आपकी डिटेल्स यहाँ पे ऑलरेडी ऐड रहेगा। इसके बाद यहाँ पे आप इसे सेव करेंगे एंड इसके बाद मिलिट्री आपको रिकॉर्ड ऐड करनी है। अगर आप डिफेंस में जॉब करने वाले कैंडिडेट है या एनसीसी आपके पास सर्टिफिकेट है या आप आर्म फोर्स में जॉब करने वाले कैंडिडेट है तो आप येस करेंगे, नहीं तो आप इसे नो रहने दीजिए एंड यहाँ पे आप सेव कर लीजिए। इसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल्स आपको ऐड करनी है। इसके बाद आप यहाँ सेव कीजिए एंड इसके बाद इस वैकेंसी के बारे में बताना है कि आपको ये वैकेंसी कैसे पता चला, कहाँ से पता चला, तो वो आप अपने हिसाब से इसमें बता सकते हैं। इसके बाद आपको स्विमिंग आती है तो येस करेंगे, यदि नहीं आती है तो आप नो करेंगे। इसके बाद सेव करेंगे। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स आपका अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपकी साइंस की जो ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन है अगर आपने ऐड किया है मार्कशीट तो यहाँ पे आपका ऐड रहेगा। दसवीं के सर्टिफिकेट, इसके बाद स्टेट सर्टिफिकेट यानी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आपका पासपोर्ट साइज का फोटो और सिग्नेचर, ये सारी डाटा आपका यहाँ पे ऐड है। यहाँ से व्यू करके चेक कर सकते हैं। कोई भी ऑप्शंस अगर सही से ऐड नहीं है तो आप अपने प्रोफाइल में विजिट करके आप चेंज कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। एक्स्ट्रा कोई सर्टिफिकेट आप ऐड करना चाहेंगे तो यहाँ ऐड मोर के ऑप्शन को क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। सारे ऑप्शन सही है तो सेव कीजिए। इसके बाद जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा, इसके बाद सेव कीजिए। इसके बाद फॉर्म की जो प्रीवियस है वो आपको इसमें दिखाया जाएगा। अपने डिटेल्स को आप एक एक करके इसमें चेक कर सकते हैं। किसी भी ऑप्शन में यदि आपको गलत लगता है तो आप चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद आप सेव करेंगे, सारे ऑप्शन सही होते हैं तो सबमिट के ऑप्शन को क्लिक कीजिए। इसके बाद येस के बटन को क्लिक कीजिए। इसमें आवेदन चार्ज जो है वो बिल्कुल फ्री है, तो कोई भी कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
फॉर्म फिल करने के बाद आपको यहाँ पे मैसेज मिलेगा कि आपकी जो फॉर्म है वो सफलतापूर्वक सबमिट हो चुकी है, जिसमें आपकी एप्लीकेशन नंबर आपको दे दिया जाएगा। यहाँ से क्लिक करके अपने आवेदन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके अपने फॉर्म की जो स्टेटस है उससे भी आप चेक कर सकते हैं। तो फॉर्म फिल करने के बाद आप जब चेक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ये आपका फॉर्म दिखाया जाएगा। तो कैसे आप आवेदन फॉर्म को अप्लाई करेंगे, मैंने आपको सारा प्रोसेस दिखा दिया। वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, कोई सवाल होता है तो कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।